हेलो नमस्ते प्यारे विद्यार्थियों और दोस्तों, मैं हूं भरत कुमार और आप सभी का स्वागत है me and my YouTube class के अंतर्गत। आप सभी से जैसे कि वादा किया गया था कि आपके लिए एक इंपॉर्टेंट क्लास होगी आपके प्रैक्टिकल एग्जाम को लेकर। हाँ बिल्कुल, जिनके जियोग्राफी सब्जेक्ट है तो उनका प्रैक्टिकल का एग्ज़ाम है उसके बारे में आपको बताने वाला हूँ कि आपका जो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम जो होगा उसमें क्या-क्या होने वाला है और किस तरह से आपको तैयारी करनी है और रिटर्न होगा, प्रैक्टिकल होगा, इंटरव्यू होगा, नहीं क्या चीज़ें होने वाली। तो मैं आपको यहाँ पे डिटेल से बताने वाला हूँ और ये भी बताने वाला हूँ कि कितने नंबर के मार्क्स आपको लाने हैं, तो कितने नंबर का ये प्रैक्टिकल होने वाला है। जैसा कि बेसिकली अगर आपको बताएं तो कोई भी सब्जेक्ट को अपने कॉलेज की जैसे होती है बीए की, तो बात करें उसमें क्या होता है कि पर paper 100 नंबर का होता है। कितना होता है? 100 नंबर का होता है, ठीक है ना। अब उसमें से आपको लाने होते हैं 36 लाने होते हैं। कितने लाने हैं? 36, यानी ओवरऑल लाना होता है 72 लाना होता है। लेकिन अगर जिसमें प्रैक्टिकल हो, जैसे जियोग्राफी में प्रैक्टिकल है, ठीक है, तो इसका जो 100 नंबर का paper है ना, वो 100 नंबर का ना होकर कितना होता है, वो होता है 75 का होता है, ठीक है। इसी तरह दूसरा paper भी कितना होता है, 75 का होता है, ये तो ऑलमोस्ट आपको पता होगा। तो इन दोनों का कैलकुलेशन कितना हो गया, 150 हो गया, ठीक है। यानी इसका मतलब आपकी जो, अ, थ्योरी जो एग्जाम होते हैं, ठीक है ना, थ्योरी वाला जो एग्जाम होता है वो 150 का होगा और इसका मतलब यहाँ पे डायरेक्टली सिंपल सी बात आएगी कि 50 नंबर का आपका प्रैक्टिकल होता है। ज्योग्राफी में 50 नंबर आपका प्रैक्टिकल होता है। अब यहाँ पे आपको बता दें कि, अ, जैसे 200 में से 72 लाना होता है पासिंग मार्क के लिए, तो 150 में से कितना लाना है, ठीक है ना, 150 में से कितना लाना है ये आपको पता होना चाहिए। तो यहाँ से जैसे मैं आपको बताऊं तो 150 में से आपके कैलकुलेशन दोनों को मिलाकर तो कैलकुलेशन आपके होना चाहिए 72 होना चाहिए। कितना होना चाहिए? 72 होना चाहिए। लेकिन इसमें आपके जो रखा गया है कि पर paper, यानी पर paper जैसे कि ये है paper है, पहला paper ये है, तो सत्ताईस, थर्टी सिक्स है, उसकी जगह आपको प्रैक्टिकल वाले paper में लाना है 27 नंबर। इसमें भी कितना लाना है, 27 नंबर, ठीक है। तो 27 और 27 कितने हो गए, 54। और इसमें प्रैक्टिकल का जो आपका होता है प्रैक्टिकल, इसमें मिनिमम 18 नंबर पासिंग मार्क होते हैं। जैसे कि 75 में से आपके पासिंग मार्क कितने हैं, 27 नंबर पासिंग मार्क होते हैं। कितने होते हैं, 27 नंबर पासिंग मार्क। वैसे ही प्रैक्टिकल का जो 50, अ, नंबर का जो paper होता है, उस 50 नंबर के paper यानी ओवरऑल जो इसमें, अ, viva वगैरह जो भी होता है वो टोटल मिलाकर, तो उसमें से 18 लाने होते हैं, यानी चौपन प्लस अट्ठारह राउंड अप कितने हो गए, 72 हो गए। तो ये तो होता है आपके पैटर्न प्रैक्टिकल का जो मैं आपको समझाया। अब बात करते हैं कि आपका जो प्रैक्टिकल होता है उसमें क्या होता है। तो सीधा सा अब मैं आपको सिर्फ इसके बारे में बताने वाला हूँ कि 50 नंबर का प्रैक्टिकल होता है उसमें क्या सिस्टम रहता है, ठीक है। क्योंकि ये बेसिक, अ, पहले आपको थोड़ा बताना था इसलिए मैंने बता दिया। ऑलमोस्ट आपको ना जो वीडियो है वो प्रैक्टिकल सब्जेक्ट या प्रैक्टिकल के बारे में बताना है कि किस तरह से क्या होता है, ठीक है। तो जैसा कि मैं आपको बता दूं, आपका जो प्रैक्टिकल है वो 3 खंड में होता है, ठीक है ना।
आपका जो ज्योग्राफी होगा, GEOGRAPHY PRACTICAL, वह हम बात करें तीन स्टेप में होगा। कितने स्टेप में होता है? तीन स्टेप। यानी तीन स्टेप क्या होने वाले हैं वो मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आ, ये अगर मैं बताऊँ तो ये प्रैक्टिकल जो होता है वह कॉलेज में जब होगा तो उसके लिए ग्रुप बनेंगे। कितने कितने ग्रुप बनते हैं? बीस बीस के। तो सबसे पहले आपको बता देते हैं कि ट्वेंटी ट्वेंटी स्टूडेंट के ग्रुप बनेंगे। क्या बनेंगे? बीस बीस स्टूडेंट का ग्रुप बनेगा, ये ध्यान रखिएगा। पहली चीज़ तो यहाँ पे कि ट्वेंटी का ग्रुप बनेगा, ट्वेंटी का एक ग्रुप होगा, ट्वेंटी का दूसरा ग्रुप होगा और उसको फिर उसके हिसाब से काम दिया जाता है, ठीक है। ये तो आपको पता होना चाहिए। और बात करते हैं अभी प्रैक्टिकल, तो टोटल ये प्रैक्टिकल कितने नंबर का होता है? पचास का होता है, ठीक है। और पचास में से आपको पासिंग होने के लिए, पास होने के लिए अट्ठारह नंबर लाने होते हैं। तो यहाँ पे मैं आपको पी लिख देता हूँ, ओके। अब बात करते हैं तीन स्टेप क्या होंगे। तो तीन स्टेप में मैं आपको बताऊं, सबसे पहला स्टेप जिसको हम यहाँ पे इंपॉर्टेंट ऐसे समझेंगे कि इसमें आपको नंबर लाना अति आवश्यक होता है। तो पहला वाला जब हम बात करें तो ये होता है लैब वर्क। क्या जाता है, क्या क्या जाता है इसको? लैब वर्क, ठीक है। लैब वर्क या हम कहें प्रायोगिक, प्रायोगिक कार्य। तो ये आपने जो लैब वर्क में जो भी काम किया है, ठीक है ना, उससे संबंधित आपके ट्वेंटी नंबर का एग्जाम होता है। कितने नंबर का होगा? इक्कीस नंबर का एग्जाम होगा। ध्यान रखिएगा, यहाँ पे बहुत डिटेल से बता रहा हूँ। इक्कीस नंबर यहाँ पे मैं बता देता हूँ कि पहले आपका लैब वर्क होगा। लैब वर्क की हम बात करेंगे प्रयोगशाला कार्य, मतलब प्रयोगशाला के अंदर यानी ज्योग्राफी लैब में जो कार्य होता है या उसके इंस्ट्रूमेंट है, उससे संबंधित डिटेल है, या, या राउंड अप हम बात करें कि आपके जो आपने प्रैक्टिकल फाइल बनाई है उसके संबंधित क्वेश्चन भी यहाँ पे आ सकते हैं। तो लैब वर्क से संबंधित कार्य है, इसकी होगी आपकी लिखित परीक्षा। क्या होगी? लिखित परीक्षा होगी, ठीक है। ये आप थोड़ा अच्छे से समझ लीजिए। अब यहाँ पे 21 नंबर की आपकी लिखित परीक्षा होगी, प्रायोगिक परीक्षा होगी, और ये 21 नंबर है, इसमें ध्यान रखिएगा कि आपको तीन प्रश्न दिए जाएंगे। कितने क्वेश्चन दिए जाएंगे? तीन। और पर क्वेश्चन कितने नंबर का होगा? सात नंबर का होगा। यहाँ पे ध्यान रखिएगा। इस यहाँ पर मैं आपको बता रहा हूँ लिखित परीक्षा होगी आपके GEOGRAPHY PRACTICAL के पहले तीन खंड में होता है ना, तो पहला स्टेप है ये, अपना पहला स्टेप है। इस स्टेप में क्या होगा कि आपके इक्कीस नंबर का आ, लिखने वाला एक एग्जाम होगा प्रैक्टिकल के अंतर्गत, और इसके अंतर्गत तीन क्वेश्चंस दिए जाएंगे, पर क्वेश्चन सात नंबर का होगा। ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए, ठीक है ना। यानी कितने अंक का होगा ये? ट्वेंटी वन अंक का होगा, ठीक है। ये हो जाने के बाद दूसरा स्टेप क्या होगा आपका? दूसरा स्टेप जिसको हम बात करें, जिसको ये भी कहें कि viva वगैरह आप समझते होंगे, viva होता है, ठीक है ना। तो इसके अंदर बात करें कि आपने जो प्रैक्टिकल बुक बनाई है यानी रिकॉर्ड वर्क, क्या कहेंगे, जो आपने प्रैक्टिकल बुक बनाई है, और इसके बाद इसी प्रैक्टिकल बुक को एक कुछ चेक किया जाएगा, कि आपकी बुक कैसी, यानी मान लीजिए जो एग्जामिनर जो आएगा ना, वो एग्जामिनर सम का इंटरव्यू लेने वाला है। तो आपको क्या करना होगा, आपने जो प्रैक्टिकल बुक बनाई है उसको आपको लेके जाना है एग्जाम वो प्रैक्टिकल वाले के पास, और वो आपकी प्रैक्टिकल की वो जो आपने बनाई है जो ज्योग्राफी की फाइल उसको चेक करेगा और उससे संबंधित आपसे प्रश्न पूछेगा। क्या पूछेगा? प्रश्न पूछेगा। तो अब ये मैं आपको बता दूं, ये प्रश्न पूछने वाली, इसको अगर हम कहें तो आपकी यहाँ पर है ये प्रायोगिक पुस्तिका, इसको हम क्या कहेंगे, आपने जो प्रैक्टिकल फाइल बनाई है प्रायोगिक पुस्तिका वो, और आ, हम बात करें कि इंटरव्यू जिसको हम कहते हैं साक्षात्कार, ठीक है, इस सेकंड इसमें यानी इसमें ये होगा। अब आप कहेंगे कि सर ये जो आपकी जो प्रैक्टिकल बुक बनाई है वो और ये उससे संबंधित प्रश्न कितने नंबर के पूछे जाएंगे, ठीक है, तो आपको बता देते हैं रिकॉर्ड बुक तो आपकी होती है नौ नंबर की। कितने नंबर की होती है? नौ नंबर की। और आपको जो viva आपको पूछा जाएगा, इस बुक से संबंधित प्रश्न पूछे जाएंगे आपके प्रैक्टिकल से, वो पूछे जाएंगे पाँच नंबर के। कितने नंबर के हो गए आपके, यानी चौदह नंबर का आपका उसकी बुक और उससे संबंधित प्रश्न पूछे जाने वाले, ठीक है, ये आपको समझ में आ गया। अब इसके बाद आपका आता है third third step. Third step में क्या होगा? थर्ड स्टेप में होगा फील्ड सर्वे। आपको फील्ड में ले जाया जाएगा, एग्जामिनर भी साथ में होगा और आपसे आपको कोई टास्क दिया जाएगा, उसको पूरा करना है। यानी हम ऐसे कहें क्षेत्रीय सर्वेक्षण, क्षेत्रीय सर्वेक्षण। और आपने मान लीजिए आपको जो काम दिया है फील्ड में, ठीक है ना, आपको वो करना है। इसके बाद आप एग्जामिनर है जो आपके पास आएगा और आपको जो काम दिया गया इसे संबंधित प्रश्न पूछेगा कि भाई वो जिराफ चैन कितनी होती है, मतलब इससे रिलेटेड काफ़ी प्रश्न हैं जो पूछे जा सकते हैं कि आपने ये पैमाना कितने का लिया, ये कैसे डिसाइड किया, कौन सा पॉइंट है आपने पोल रखा। तो इस तरह से आपका क्षेत्रीय वर्क दिया जाएगा, उस वर्क आपको यानी आपके ग्रुप को जो काम दिया जाएगा ना, उस ग्रुप के आपको जो काम दिया उस ग्रुप को एक तो काम को देखेगा वो, और फिर आपसे प्रश्न करने वाला, क्या करने वाला, प्रश्न। यानी इसमें भी हम ऐसा ही कहेंगे साक्षात्कार, ठीक है ना, इंटरव्यू। अगर मैं अगर ये बताऊं कि आप कहेंगे सर इसको इंग्लिश में हम यहाँ पे अगर बात, बात करें तो क्या कहेंगे, तो वो भी मैं आपको बता देता हूँ कि इसके अंतर्गत आपको ये कहा जाएगा, यानी यहाँ पे आपको पूछा जाएगा फील्ड सर्वे है, ये क्या है, field field survey, field survey and interview या साक्षात्कार, ठीक है। तो ये थर्ड स्टेप वाला। अब आप ये पूछ रहे होंगे सर ये तो आपने बता दिया, लेकिन ये कितने नंबर का होगा, तो ये बता दें कि आपको जो फील्ड वर्क दिया जाएगा, जो फील्ड वर्क काम करने का, उसका आपका नंबर होगा पंद्रह नंबर का। फील्ड वर्क कितने नंबर का होगा, मतलब टोटल मिलाकर के बताएं तो पंद्रह नंबर का होगा। लेकिन ये जो क्षेत्रीय सर्वेक्षण है, यानी जो आपको फील्ड वर्क का काम दिया जाएगा वो तो दस नंबर का होता है, लेकिन फील्ड वर्क से संबंधित फिर आपसे प्रश्न पूछा जाएगा ना, वो पाँच नंबर का होगा। इस तरह हो गया पंद्रह।
अब 21, 15, 14 और 15 जोड़ के कितने हो गए, 50 नंबर हो गए, ठीक है। तो इस तरह से आपका तीन स्टेप में प्रैक्टिकल होता है और उसमें 50 में से आपको कितने लाना है, 18 लाना है। तो क्या गाइस, मेरे प्यारे विद्यार्थियों, आपको मेरे द्वारा दी गई जानकारी समझ में आ गई कि GEOGRAPHY PRACTICAL कैसे होगा। अब आपके जो पूछेंगे, जो ये कहेंगे कि सर प्रश्न कौन से आएंगे, तो वो तो आपको जो सर ने बताए होंगे वो तैयारी करना है। या ये जो प्रश्न है ना आपका, जो तीन प्रश्न देंगे वो एग्जामिनर ही देगा वहाँ पे, लेकिन आपको तैयारी पहले से करनी है, फाइल वगैरह पहले से बनानी है, इस चीज़ में पहले से अपडेट रखना है। अब मान लीजिए इससे संबंधित आपकी कोई भी क्वेरी, कोई भी प्रश्न हो तो मुझे बता दीजिएगा, क्योंकि आपने ही कहा था कि सर हमारे लिए प्रैक्टिकल कैसा, यानी प्रैक्टिकल के ऊपर एक वीडियो बनाई कि GEOGRAPHY PRACTICAL कैसे होता है या उसमें क्या-क्या चीज़ें होती हैं, तो मैंने बता दिया। अब आपकी ये जिम्मेदारी है कि आप इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए और इस चैनल से जुड़े रहिए, क्योंकि आने वाली हर चीज़ आपके लिए इंपॉर्टेंट होती है। जैसा कि अभी आने वाली क्लास में आपको इंपॉर्टेंट प्रश्न जरूर दिए जाएंगे, तो अगर इंपॉर्टेंट लगा है तो ज़रूर ऑब्वियसली शेयर करें, आपने शेयर कर दीजिए, इसको लाइक कर दीजिए और दोबारा आपसे मिलते हैं मस्त वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you.